Dear students, good morning. Welcome in physics online class with Sunil Kumar Sharma, Assistant Professor in Physics. Today we teach about a very important topic of quantum mechanics, Compton effect और Compton scattering. इससे पिछले वीडियो में हमने Compton effect के बारे में जाना था कि Compton effect basically होता क्या है। नए व्यूवर्स के लिए थोड़ा सा मैं बता देता हूँ Compton effect क्या है। बेसिकली Compton effect एक स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट है। इस एक्सपेरिमेंट में यदि कोई फोटोन जिसकी वेवलेंथ हम ले रहे हैं लैम्डा, किसी फ्रीली या लूजली बाउंड सब्सटेंस इलेक्ट्रॉन से कोलाइड करता है, तो कोलाइड करने के पश्चात जो ये फोटोन है स्कैटर्ड हो जाता है, जिसकी वेवलेंथ है लैम्डा डैश। ये wavelength lambda dash incident wavelength lambda से अधिक प्राप्त होती है और यही जो इफेक्ट है, ये यही जो फेनोमिना है, इसको हम कहते हैं Compton effect. यहाँ जो डिफरेंस होता है स्कैटर्ड वेवलेंथ ऑफ फोटोन और इंसिडेंट वेवलेंथ ऑफ फोटोन, इसको हम कहते हैं Compton शिफ्ट या Compton विस्थापन। आज हम इस सेकंड पार्ट वीडियो में इस Compton शिफ्ट को फाइंड आउट करेंगे मैथमेटिकली। इसके लिए हम इस डायग्राम में देखते हैं, यहाँ एक फोटोन है जो किसी सब्सटेंस के इलेक्ट्रॉन जिसका रेस्ट मास है एम नोट से कोलाइड कर रहा है। इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी एच न्यू और इसका मोमेंटम हम ले रहे हैं P one equal to H nu upon C. Free electron जिसका रेस्ट मास है एम नॉट, इसकी energy E one dash equal to M naught C square और इसका मोमेंटम हम ले रहे हैं P one dash equal to zero. Collision के बाद में जो इलेक्ट्रॉन स्कैटर्ड हो जाता है इंसिडेंट फोटोन की डायरेक्शन से फाई एंगल पर, इसकी energy E two equal to H nu dash और momentum P two equal to H nu dash upon C. इसी प्रकार जो ये रिकॉइल इलेक्ट्रॉन है जो इंसिडेंट फोटोन के डायरेक्शन से थीटा एंगल पर रिकॉइल होता है, इसकी energy E two dash equal to M C square. यहाँ एम है वो है इसका मूविंग मास, यहाँ एम नोट था इसका rest mass, P two dash equal to M V इसका मोमेंटम हो गया। ओके, हम इस इलास्ट इस कोलिजन को क्या कर रहे हैं, टोटली इलास्टिक मान रहे हैं। और इलास्टिक कोलिजन में क्या होता है कि मोमेंटम और एनर्जी कंजर्व रहते हैं। तो इन्हीं दो कंजर्वेशन रूल से हम मैथमेटिकली इसको प्रूव करेंगे लैम्डा या डेल लैम्डा को। According to energy conservation बिफोर कोलिजन और आफ्टर कोलिजन टोटल एनर्जी कंजर्व रहती है। मीन्स जो कोलिजन से पहले फोटोन की और फ्री इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है वो कोलिजन के बाद में स्कैटर्ड फोटोन की और इस रिकॉइल इलेक्ट्रॉन की एनर्जी के इक्विवेलेंट होगी। यहाँ इसकी जो एनर्जी है इंसिडेंट फोटोन की वो है ई वन प्लस इसकी जो रेस्ट मास एनर्जी है इलेक्ट्रॉन की वो है E one dash equal to scattered photon की energy E two plus recoil electron की energy E two dash. Okay, put the value of E one, E two, E one dash and E two dash. E one की जगह हम रख सकते हैं H nu plus E one dash H M naught C square equal to E two H nu dash plus E two dash M C square. इसको थोड़ा सिंप्लीफाइड कर लेंगे। M C square equal to H, ये उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा nu minus nu dash plus M naught C square. इसको इक्वेशन नंबर वन दे देंगे। Second, according to momentum conservation, यहाँ जो एनर्जी है वो स्केलर क्वांटिटी है, इसलिए इसको हम डायरेक्टली क्या करना है, बिफोर कोलिजन और आफ्टर कोलिजन इक्विवेलेंट कर रहे हैं। बट मोमेंटम क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहाँ हमें जो ये मोमेंटम है पी टू, इसको हॉरिजेंटल और वर्टिकल कंपोनेंट में डिवाइड करना पड़ेगा। इसी तरह रिकॉइल इलेक्ट्रॉन का जो मोमेंटम है पी टू डैश, इसको भी हमें हॉरिजेंटल और वर्टिकल कंपोनेंट में डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसको डिवाइड कैसे कर सकते हैं हम, इस डायग्राम में देखिए। यहाँ इंसिडेंट फोटोन है, इसका जो मोमेंटम है H P one equal to H nu upon C, ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में basically. P one dash free electron है, इसका momentum zero. Scattered photon P two, ये देखो कितने एंगल पर है, फाइव पर, तो इसको हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना हो जाएगा इसका पी टू कॉस फाइव, और इसका वर्टिकल कंपोनेंट हो जाएगा पी टू साइन फाइव। इसी तरह से रिकॉइल जो इलेक्ट्रॉन है उसका momentum P two dash, horizontal component हो जाएगा इसका P two dash cos theta, और वर्टिकल कंपोनेंट हो जाएगा इसका P two dash sine theta. Okay, तो according to momentum conservation in horizontal direction और वर्टिकल डायरेक्शन, तो फर्स्ट हम हॉरिजॉन्टल मीन्स एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस डायरेक्शन में इसके मोमेंटम कंजर्वेशन को देखेंगे तो यहाँ इंसिडेंट फोटोन का जो मोमेंटम है पी वन वो किसमें है, ओनली हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है, प्लस पी वन डैश ये तो जीरो है, इक्वल टू हॉरिजॉन्टल में ये कितना आएगा, सॉरी हॉरिजॉन्टल में स्कैटर्ड फोटोन का component P two cos phi plus electron का P two dash cos theta. Okay, put the value of P one and P two. P one equal to H nu upon C plus P one dash equal to zero equal to P two, P two की जगह H nu dash upon C cos phi plus P two dash, P two dash की जगह M V cos theta. Okay, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। M V cos theta equal to, इसको इधर रख लो, उसको उस तरफ भेज दो, तो क्या हो जाएगा H nu upon C minus H nu dash upon C cos phi. या सी को भी उस तरफ भेज दोगे तो M V C cos theta equal to H common ले सकते हो इसमें से, nu minus nu dash cos phi, equation number two. Okay, इसी तरह से horizontal component of momentum, horizontal component को भी मोमेंटम कंजर्वेशन से, ये है आपका हॉरिजॉन्टल ना, तो सेकंड हम लिख सकते हैं इसमें इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन या वाई एक्सिस। वाई एक्सिस में इंसिडेंट फोटोन का जीरो प्लस फ्री इलेक्ट्रॉन का जीरो इक्वल टू यहाँ स्कैटर्ड फोटोन का, सॉरी, अ, वर्टिकल वाई एक्सिस में कंपोनेंट कितना हो जाएगा P two sine phi, okay, plus recoil electron का कितना हो रहा है P two dash sine theta. ये देखो ये पॉजिटिव डायरेक्शन में बट किसमें नेगेटिव डायरेक्शन में, तो यहाँ साइन क्या आ जाएगा minus P two dash sine theta. Okay, वैल्यू पुट कर लेंगे तो ये हो जाएगा पी टू की जगह तो H nu dash upon C sine phi minus P two dash की जगह एम वी साइन थीटा। या इसको थोड़ा और सिंप्लीफाइड करके लिख देंगे तो M V C sine theta equal to H nu dash sine phi. इसको इक्वेशन नंबर दे देंगे थ्री। हमारे पास तीन इक्वेशन हो गई। अब इक्वेशन नंबर वन एनर्जी कंजर्वेशन से, equation number two, equation number two x axis component से और equation number three Y axis component से। From equation one two and three we find out the Compton shift. First देखो इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री से, इक्वेशन टू का स्क्वायर प्लस इक्वेशन थ्री का स्क्वायर। ओके, इक्वेशन टू क्या है, M C V cos theta, और इधर राइट हैंड में क्या, इधर है M C V cos theta equal to H nu minus nu dash cos phi, और इसमें है M C V sine theta. ठीक है, इन दोनों का स्क्वायर होगा तो यहाँ कोस स्क्वायर थीटा और यहाँ क्या हो गया sine square theta. Common M, M square V square C square common आ जाएगा, तो M square V square C square common हो गया, अंदर आएगा sine square theta plus cos square theta equal to one. Second इस तरफ H square nu minus nu dash cos phi का square plus H square nu dash square sine phi का स्क्वायर। ओके, इसको सिंप्लीफाइड कर लेंगे तो हमें जो रिजल्ट मिलेगा M square C square nu square equal to H square nu square plus nu dash square minus two nu nu dash cos phi. इसको एक क्वेश्चन नंबर कह देते हैं हम फोर। ओके, नेक्स्ट इक्वेशन जो वन थी उसका स्क्वायर करके जो फोर है इक्वेशन वन के स्क्वायर में से इक्वेशन फोर को क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे और इसमें से फिर हम कॉम्पटन शिफ्ट का जो डेरिवेशन है del lambda equal to lambda dash minus lambda की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है इसलिए आज के लिए काफ़ी। Okay, thanks.